हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है syed सौबान और आप देख रहे हैं Jagran Josh डॉट कॉम। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं आज के Current Affairs से, उसका सही जवाब क्या होगा और उससे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
राष्ट्रीय विज्ञान दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इसका सही जवाब ऑप्शन डी 28 ऑफ फरवरी यानी 28 फरवरी को। दोस्तों आपको बता दें कि हर वर्ष 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। अब इस दिवस का उद्देश्य ये होता है कि लोगों में विज्ञान के महत्व और इसका अनुप्रयोग का संदेश फैलाया जाए। पहला राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी, 1987 को मनाया गया था। इस दिवस को मनाने के पीछे उद्देश्य लोगों में विज्ञान के प्रति रुचि को बढ़ाना है और साथ ही साथ समाज में जागरूकता भी पैदा करना है। बढ़ते हैं अब अपने अगले सवाल की तरफ। निम्न में से किस राज्य सरकार ने वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर सूर्यबाला को भारत भारती सम्मान देने की घोषणा करी है? इसका सही जवाब ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। दोस्तों आपको बता दें, उत्तर प्रदेश सरकार ने वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर सूर्यबाला को भारत भारती सम्मान देने की घोषणा करी है। भारत भारती उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार है। ये पुरस्कार उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ के माध्यम से साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। पुरस्कार में भारत भारती सम्मान के रूप में स्मृति चिन्ह, अंग वस्त्रम और पाँच लाख दो हजार रुपए की धनराशि दी जाती है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक सूचना आप सभी दोस्तों के लिए।
हमारी वेबसाइट Jagran Josh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के किस तेज गेंदबाज ने अंतर्राष्ट्रीय और फर्स्ट क्लास क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? इसका सही जवाब ऑप्शन सी आर विनय कुमार। दोस्तों आपको बता दें, हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज आर विनय कुमार ने अंतर्राष्ट्रीय और फर्स्ट क्लास क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। विनय कुमार भारत की तरफ से एक टेस्ट उन्होंने खेला है, 31 वनडे मैचेस खेले हैं, 9 टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं और अब भारतीय टीम के लिए आखिरी बार नवंबर 2013 में मैदान पर उतरे थे। उन्होंने 31 वनडे मैचों में 33.44 की औसत से 38 विकेट लिए हैं। वहीं 9 टी ट्वेंटी मैचेस में उन्होंने 24.70 की औसत से 10 विकेट चटकाए हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले इकलौते टेस्ट मैच में उन्होंने एक विकेट अपने नाम किया था।
बढ़ते हैं अब अपने अगले सवाल की तरफ। Global anti terrorist watchdog financial action task force FATF जिसे कहा जाता है, उसने किस देश को जून 2021 तक ग्रे लिस्ट में बनाए रखने का फैसला किया है? इसका सही जवाब ऑप्शन बी पाकिस्तान। तो global anti terrorist watchdog financial action task force ने पाकिस्तान को जून 2021 तक ग्रे लिस्ट में बनाए रखने का फैसला लिया है। FATF के द्वारा ये निर्णय आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए 27 सूत्रीय कार्य योजना का पूरी तरह से पालन करने में देश की विफलता के मद्देनजर लिया गया है। आतंकी फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के सबसे ज़्यादा जोखिम वाले देशों को ग्रे सूची में शामिल किया जाता है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। शून्य भेदभाव दिवस यानी जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इसका सही जवाब है दोस्तों 1 मार्च। आपको बता दें विश्व स्तर पर 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। इस दिवस का उद्देश्य जो है ये समझ लेते हैं तो महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करना इसका एक उद्देश्य है, उनके सशक्तिकरण और लैंगिक समानता को बढ़ावा देना उसका अलग एक और उद्देश्य है। शून्य भेदभाव दिवस की शुरुआत 1 मार्च 2014 को की गई थी। संयुक्त राष्ट्र एड्स कार्यक्रम यानी कि अनएड्स के कार्यकारी निदेशक के द्वारा की गई थी। हालांकि औपचारिक रूप से इसका मनाए जाने की जो शुरुआत है वो अनएड्स जो NAIDS जिसे कहते हैं इसके द्वारा दिसंबर 2013 में विश्व एड्स दिवस पर अपने कार्यक्रम के बाद की गई थी। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि ASI ने किस राज्य की सीतागढ़ी हिल्स के जुलजुल पहाड़ के पास एक टीले के नीचे दफन बौद्ध मठ की खोज की है? इसका सही जवाब ऑप्शन सी झारखंड। दोस्तों आपको बता दें भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि ASI ने झारखंड की सीतागढ़ी हिल्स के जुलजुल पहाड़ के पास एक टीले के नीचे दफन बौद्ध मठ की खोज की है। इस स्थल के नज़दीक पहले भी एक प्राचीन बौद्ध स्थल इसी तरह के टीले के नीचे दफन पाया गया था और वरद मुद्रा यानी कि हाथ से वरदान देने का इशारा में देवी तारा की 4 मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तमिलनाडु सरकार ने कोविड नाइन्टीन के प्रसार को रोकने के लिए राज्य में लागू मौजूदा प्रतिबंधों को कितने तारीखों तक बढ़ा दिया? इसका सही जवाब ऑप्शन डी 31 मार्च। दोस्तों आपको बता दें कि तमिलनाडु में सरकार ने ये फैसला लिया है कि कोविड नाइन्टीन के प्रसार को रोकने के लिए राज्य में जो मौजूदा प्रतिबंध लगाए गए हैं उनको अब 31 मार्च तक बढ़ा दिया गया है। राज्य सरकार ने जिलाधिकारियों को फेस मास्क के इस्तेमाल, हाथ साफ रखने और सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने को कहा है। अधिकारियों को ट्रेन और हवाई यात्रा सहित विभिन्न गतिविधियों से संबंधित एसओपी को सख्ती से लागू करने को भी कहा गया है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो दोस्तों वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। सवाल था जल शक्ति मंत्रालय के पेयजल और स्वच्छता विभाग ने स्वच्छ मशहूर स्थलों के चौथे चरण के अंतर्गत देश के कितने महत्वपूर्ण स्थानों को चुना है? इसका सही जवाब 12। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने इसका सही जवाब दिया। जल शक्ति मंत्रालय के पेयजल और स्वच्छता विभाग ने स्वच्छ मशहूर स्थलों के चौथे चरण के अंतर्गत देश में 12 महत्वपूर्ण स्थानों को चुना है। इनमें महाराष्ट्र की अजंता गुफाएं, मध्य प्रदेश की सांची स्तूप, राजस्थान का कुंभलगढ़ किला, जैसलमेर किला, रामदेवरा और इसके साथ ही साथ तेलंगाना के गोलकुंडा किले के अलावा उड़ीसा का कोणार्क सूर्य मंदिर शामिल किया गया है। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। सवाल है, राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस 10 अप्रैल, 12 मई, 27 फरवरी या फिर 10 नवंबर। आप अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।